हेलो विद्यार्थियों, नमस्कार। SRP EDUCATION पर आप सभी का स्वागत है। कल आपको बताया गया था कि 8वीं बोर्ड और 5वीं बोर्ड का रिजल्ट जारी हो जाएगा। 25 मई 2022 के बारे में बताया गया था कि 25 मई 2022 को पूरे प्रदेश में 5वीं बोर्ड और 8वीं बोर्ड का रिजल्ट जारी हो जाएगा, लेकिन 25 मई 2022 को बुधवार के दिन रिजल्ट जारी नहीं हो पाया। कई विद्यार्थियों के लिखित परीक्षा के अंक और सत्रांक अपलोड नहीं होने से अटका दोनों कक्षाओं का परिणाम अब अगले सप्ताह जारी होने की संभावना। शिक्षा विभाग की अधूरी तैयारी। शिक्षा विभाग की अधूरी तैयारी, पाँचवीं आठवीं बोर्ड परीक्षा का परिणाम नहीं हुआ जारी। 25 लाख विद्यार्थी और अभिभावक परेशान होते रहे। शिक्षा विभाग के अधिकारियों की अधूरी तैयारी के चलते पाँचवीं बोर्ड और आठवीं बोर्ड परीक्षा का परिणाम बुधवार को मजाक बन गया। विभाग ने 25 मई को पाँचवीं और आठवीं की परीक्षा का परिणाम जारी करने की घोषणा की थी कि पूरे प्रदेश में एक साथ पाँचवीं बोर्ड और आठवीं बोर्ड की परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया जाएगा, लेकिन शाम तक परिणाम तैयार ही नहीं हो सका। इस कारण परिणाम जारी नहीं किया गया। इन दोनों कक्षाओं के करीब 25 लाख विद्यार्थी दिन भर परिणाम का इंतजार करते रहे। आखिर उन्हें मायूसी हाथ लगी। अब इन दोनों कक्षाओं का परिणाम अगले सप्ताह ही जारी होने की संभावना है। शिक्षा विभाग ने प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण पत्र परीक्षा 8वीं और प्राथमिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण पत्र परीक्षा 5वीं बोर्ड का परिणाम 25 मई को परिणाम जारी करने को कहा था। विभाग के अधिकारियों ने भी ये तय किया था कि तय तिथि तक शाला दर्पण पोर्टल पर कई विद्यार्थियों के न तो उत्तर पुस्तिकाओं के अंक ही अपलोड हो पाए और न ही सत्रांक के अंक। इस कारण बहुत से विद्यार्थियों का परिणाम ही तैयार नहीं हुआ। उधर विभाग के अधिकारियों ने परिणाम जारी करने की तिथि में कोई बदलाव नहीं किया। इस कारण प्रदेश भर के 25 लाख विद्यार्थी और अभिभावक सुबह से ही परिणाम का इंतजार करने लगे। अब इसलिए नहीं जारी हो पाया परिणाम कि परीक्षाओं के मध्य तक आयोजित की गई, इस कारण उत्तर पुस्तिकाओं की जांच भी देरी से प्रारंभ हुई। संग्रहण केंद्रों पर उत्तर पुस्तिका जांच के बाद अभी तक कई विद्यार्थियों के अंक है वो अपलोड नहीं हुए। सत्रांक के अंक स्कूलों को अपलोड करने थे, लेकिन कई स्कूलों ने बार बार सत्रांक अपलोड करने की तारीख बढ़ाने के बावजूद अंक अपलोड करने में देरी की। शिक्षा विभाग के अधिकारी इन दोनों कक्षों का परिणाम शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला के हाथों जारी कराना चाहते हैं, जबकि बुधवार को परिणाम जारी होता तो कोई ऐसा कोई कार्यक्रम तय नहीं हुआ था।
इनका कहना है, पालाराम मेवता, पंजीयक शिक्षा विभागीय परीक्षा एवं बीकानेर, अभी कई विद्यार्थियों के सत्रांक व उत्तर पुस्तकों अंक अपलोड नहीं हो सके हैं, इस कारण परिणाम तैयार नहीं हो सका है। अब परिणाम जारी करने में कुछ समय और लगेगा। संभवतया अगले सप्ताह बुधवार गुरुवार को रिजल्ट जारी होने की संभावनाएं हैं। तो पाँचवीं बोर्ड और आठवीं बोर्ड का परिणाम जारी नहीं हो पाया, कारण कई जिलों में अभी तैयारी अधूरी है और शिक्षा विभाग का ये मानना है कि पूरे प्रदेश में पाँचवीं बोर्ड और आठवीं बोर्ड का परिणाम एक साथ जारी किया जाए। तो विद्यार्थियों, अगले सप्ताह तक आपको और इंतज़ार करना पड़ेगा। जैसे ही कोई अच्छी न्यूज़ होगी, आपके लिए अच्छी खबर होगी, हम आप तक पहुंचाने का कष्ट करेंगे। सभी विद्यार्थियों से एक बार पुनः रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।